साथियों, आप लोग जैसा कि देख रहे होंगे कि ये आवाज़ से ही आप लोग पहचान गए होंगे कि किस तरीके का गेम है। और जैसे कि आप लोग इस समय पज़ल खेलते हैं, उस प्रकार से ये पहले का ज्ञानवर्धक गेम था जिसको लोग खेला करते थे, क्योंकि उस समय मनोरंजन का कोई साधन नहीं था। तो मनोरंजन का साधन ना होने के कारण इस तरीके का गेम खेला जाता था। लोग खाली समय में बैठ कर के इस तरीके से गेम खेला करते थे। और ये देखिए, हम लोग आए हैं और ऐसे ही टहल रहे थे, बरसात का समय था तो सोचा गया कि इस गेम को खेला जाए। तो ये लोग देखिए बैठ कर के गेम को खेल रहे हैं। इसमें होता ये है कि इस तरीके का वर्गाकार रेखा खींच करके इसमें बनाया जाता है और इसमें बीस बकरियां होती हैं जो कि चौक पे पाँच पाँच करके चार झुंड में बैठी रहती हैं और दो कोने पर इस बाघ को रखा जाता है। इसमें बाघ बकरियों को बचाना होता है। इसमें बाघ जो है अगर एक का स्थान खाली रहता है तो उसको एक बकरी को खा जाता है। तो ये काफ़ी ही इसमें दिमाग लगता है और उसको बचाना होता है, बाघ को बांधना होता है। अगर आप बाघ को नहीं बांध पाते हैं तो वो बकरियों को खा जाता है और आप हार जाते हैं। इसमें दो व्यक्ति होते हैं, दोनों व्यक्ति एक बाघ की तरफ से होता है, एक जो है बकरी की तरफ से होता है। तो ये काफ़ी पुरानी गेम है। पहले radio radio TV, mobile, internet कुछ नहीं था, तो उस समय मनोरंजन का यही मात्र एक साधन था। तो इस तरीके का कई गेम होते थे, उस समय लोग यही खेला करते थे। जैसा कि आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए इस तरीके से बनाया जाता है। तो हम लोग ऐसे ही खाली समय में ऐसे ही घूम रहे थे, ये जहाँ पर हम लोग बैठे हुए हैं, ये देखिए वहाँ पे बाग है, उस बाग में खाली जगह था तो वहाँ पे हम लोग बैठे थे। चारों तरफ पानी है और ये देखिए इस तरीके से खेला जा रहा है।
और एक पज़ल की तरह से ये गेम होता है और काफ़ी अच्छा लगता है कि आजकल तो इंटरनेट का समय है, लोग मोबाइल में बिज़ी रहते हैं और यहाँ तक कि उन्हें किसी का ध्यान नहीं रहता है। बस अपने अपने मोबाइल में सभी लोग इंटरनेट के माध्यम से बिज़ी रहते हैं, जबकि दूसरों के साथ समय बिताना चाहिए, उनको भी समय देना चाहिए। पहले क्या था, पहले ऐसा साधन नहीं था, इसलिए सभी लोग एक दूसरे के साथ बैठा करते थे और बातें करते थे, गप्पे मारते थे। और अब ऐसा नहीं है, इसलिए लोगों में दूरियां बनती जा रही हैं और इसको सभी लोगों को ध्यान में रखना चाहिए और इस तरीके से सबको मिल कर के रहना चाहिए। ये हमारी तरफ से छोटी सी एक संदेश समझ लीजिए, ये संदेश है। अब देखिए, अगर यही मोबाइल होता, इंटरनेट होता तो लोग अपने अपने में बैठे रहते हैं। आज यहाँ पे देखिए कई लोग एक साथ बैठ कर के सभी लोग दिमाग लगा रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है, अच्छा मौसम भी है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। अगर आप लोगों को हमारी बातें अच्छी लग रही हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाइएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जो भी इसमें सुझाव देना हो तो सुझाव को ज़रूर बताइएगा। और हम आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। छोटा सा एक क्लिप था जिसको आप लोग देख रहे थे और अपने दोस्तों में इसको शेयर ज़रूर करिएगा और जो भी सुझाव देना होगा तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके भेजिएगा, उससे हमें पता चलेगा इसमें क्या कमियां रह गई हैं और इनको कैसे सुधारा जा सकता है। तो ये पुरानी यादें ताज़ा हो गई होंगी जो लोग इसको खेले होंगे, और नहीं तो जो बुज़ुर्ग लोग देख रहे होंगे उनको तो ज़रूर आशा है उनको याद आ गया होगा इस तरीके का गेम। तो काफ़ी और पुरानी पुरानी गेम है, उनको भी हम आप लोगों को दिखाएंगे कभी समय मिलता है तो। अभी फ़िलहाल इतने के लिए बस आप लोगों से बस इजाज़त चाहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।